आगे बरते हैं आज डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर जी की पुनितिती है बीजेपी प्रतियक बूत पर पुनितिती मनाएगी एक पेर मा के नाम अभियान की शुरुबात होगी प्रैवर्ण दिवस के मौके पर पीम मोदी ने इस अभियान का आगाज किया था और अब आज डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर जी की पुनितिती के मौके पर भी कई कारक्रम आयोजित हैं तो देखे एक पेर मा के नाम यह कारक्रम आप पर भी चलेगा अलग अलग जगाहों पर देखिए अगर बात करते हैं तो अलग अलग जगाहों पर इस तरह से कारक्रम होगी जै इस दिन को बीजेपी की जो कारेकरता हैं वो सभी बनाते हुए नजर आएंगे भारती जंता पार्टी के कारेकरता है टॉक्टर शाव परसाद मुखर जी के 23 जून को बलिदान दिवस के मौके पर बूत पर ही माफ की जगा जो बलिदान दिवस है उसको मनाया जाएगा अलाग अलाग कारेकरता हम आयो जी थे हैं और देखिए अगर शाव परसाद मुखर जी के परिशे की बात करते हैं तेहती साल के उनके कलकता विश्विद्याले के कुलपती वो नियुक्त हुए उनकी जो लाइफ में अचीवमेंट्स है उनकी से 52 की अगर बात करते हैं आम 1923 को परमिट सिस्टम का उलंगन करने पर वो कश्मीर में गिरफ्तार भी हुए साधी साथ गिरफ्तारी के दौरान 23 जून 1923 को उनका निधन हुआ और आज वलिदान दिवस के तौर पर एक बार फिर से बीजेपी उनको याद करें उनके आधर्शों को याद करें कलकता में एक बंगाली परिवार में उनका जनम हुआ था साल 1901 में 6 जुलाई वो तारीक थी भारते जनसंग के वो संस्थापक और ये जो नीव उन्होंने रखी उसके आधार पर आज बीजेपी कहां पर पहुँचिये या आप देख सकते हैं विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बन चुके राजनेतिक गया बैरिश्टर और शिक शावित थे शामे प्रसाद मुखर जी और आज उनकी पन्वित्री के मौके पर पूरे देश भर म बीजेपी ने कारक्रम आज इत की हैं एंकाउंटर में तीन बदमाश्यों को गोली लगी है लूट की कई बारदातों को अंजाम दे चुके हैं हम देख रहे किस तरीके से अलग-अलग जखो पर पोलिस पूरी तरीके से यहां पर आक्टिव नज़रारी और सबसे बड़ी बात है यूपी में जिस तरीके से कई सारे मामलों में थी कहा जा रहा है कि लूट के वारदातों को भी अंजाम दे चुके हैं जाहिर है कि इन से पूछताच की जाएगी कि आखिरकार जुन घटनाओं में इनकी सैभागिता रही आखिरकार कैसे उनको अंजाम दिया गया क्या इस गिरह का और भी कोई सदस से है जो कि इनके कॉंटाक्ट में था जो इनको मदद पहुंच जा रहा था इसको लेकर के भी पूछता चोगी तीन बदमाश फिलाल मुर्भेड में जखमी हुए है जो बड़ी काम्याबी आपक पुलिस को हासिल हुई है पुलिस को इन्फरमेशन मिली जिसके बाद इटाव पुलिस यहाँ पर पहुंचती ऐसी दोरान पुलिस को आता हुआ देख बदमाशों ने फाइडिंग कर दी क्रॉस फाइडिंग में तीन बदमाश जो की जखमी हुए जिनका फिलाल इलाज हस्पताल में चल रहा है वहाँ पर सिक्वारिटी कड़ी कर दे गई है इटावा स बड़ी खबर है लगदार अपरात पर अनकुष लगानी की सरकार की कोशिश और ऐसे में इटावा पुलिस को मिली है कब बड़ी सफलता आगे बढ़ते हैं आपको बता दे कि मायवती ने भतीजे आकाश को फिर स्टार प्रचारक बनाया है लिस्ट में दूसरे नमबर पर आया है नाम लेकिन यूपी के सियासत में अभी वो दूर रहेंगे जो बयान उनकी तरफ से इलेक्शन में दिया गया था प्रधान मंत्र इतने उनको उत्राखन उप्चिनाओं में पार्टी का स्टार प्रचारक बनाया है आकाश का नाम लिस्ट में मायवती के बाद दूसरे नमबर पर है तो मायवती ने भतीजे आकाश को एक बार फिर से बड़ी जम्यदारी दियो जिसका जिक्र प्रिती आप कर रही थी कि लोगसभा चुनाव के दर्मियान मायवती के तरफ से आकाश पर एक आक्शन लिया गया था और उन्हें जो जम्यदारी दी गई थी वो वापस उनसे ले लिया गया था लब लेकिन अब उनको वापस से जोड़ना आपने आपने कई सियासी संकेत इसके प्रिती बिल्कुल सही काप या आपने और देखे किस तरीके से अगर एलेक्शन तक हम देखे तो काफी जादा वो एक्टिव थे लेकिन जो बयान उनकी तरफ से दिया गया उनको पहले भी कहा गया था कि ऐसे बयान आप मत दीजे लेकिन वो रुकने का नाम नहीं ले रहे थे विधान सबाद चुनाओं में जिस तरीके से उनकी पार्टी सबसे ज़्यादा सिम्टी ना खाता खुला वोट परसंटेज भी गिरा उसके बाद मायवती के लिए अब पार्टी के अस्तित्व की लड़ाई जरूर शुरू हो चुकी है क्योंकि अगर अब भी मायवती ने अच्छा परफॉर्म उनकी पार्टी ने अच्छा परफॉर्म करना शुरू नहीं किया तो जाहिर तोर पर इतिहास के पन्नों मेराजनेतिक तॉर पर उनकी पार्टी का नाम दर्ज हो जाएगा पिछले लोग सबाद चुनाओं में गटबंदन में चुनाव लड़ा और सी बी वो भी अपनिदम पर उसमें भी पार्टी का युगदन कामी था इस बीच एक बड़ी खबर मिल रही है जो की रांची से है को डर्मा के एक होटेल में फाइरिंग हुई है शराब के निशा में होटेल मालिक से कहा सुनी हुई और कहा सुनी के बाद में युगकों ने कई राउंड फाइर शुरू कर दिये फाइरिंग में होटेल मालिक और करमचारी की मौत हो गई आरोपी युबक मौके से फरार है चार्ज में पुलिस जोटी हुई है इस तरह के तमाम घटनाएं लगाता सामने आ रही है और इस तरह की घटनाएं लॉइन और की सिच्वेशन पर सवाल खड़े करती है इस मामलि में भी लॉइन ओर की सिच्वेशन को लेकर सवाल उठखड़े होते हैं कि कैसे अचानक से होटेल में फाइरिंग होती है उसके बाद कई राउंड फायर शुरू हो जाते हैं शराप के नशे में होटेल मालिक से कास उनी हो जाती है और ब संस्कार हुआ, आयोध्या में राम मथिट प्रां प्रतिस्था के मुख्या आचारे लक्षमिकान दिक्षट का निधन हो गया, 82 वर्षे आचारे पिशले कई दनों से बीमार थे, कंभीत बीमारी की चोपेट में थे, लक्षमिकान प्रां प्रतिस्था आयोजन में पुजारियों के टीम में शामिल रहें और उनके निधन पर बीते रोज प्रधानवंट्री नरेंद्र मोडी ने भी शोक समवेदनाई जाहिर के थी और उन्होंने जिक्र किया था कि कैसे भारत की जो संस्कृति है भारत की जो सनातन परंपरा है उसको लक्षमिकांत दिक्षि ने जीवन्द किया था उनका जाना जाहिद्ध है एक बड़ी शती है लोगों के लिए सनातन संस्कृति को किस तरीके से उन्होंने मान सम्मान दिया वो किसी से छेपी बात नहीं है प्रधानमंद्री इस बात का भी जिक्र करते हैं कि रामदिल्ला के प्रान प्रतिष्ठा क प्राइलाज चल रहा था आपको यह वदाते चले कि मणी करने का घाट पर उन्हें अंतिम विदाई दी गई अंतिम संस्काव हुआ और जाहिर है कि शोक की लहर चारों तरफ देखने को नड़ रही है बढ़ते खबरों में आके और बाद बिहार की जहां बिहार के सिवार में गिरा ब्रिज गंडक नहर पर बना ब्रिज गिर किया और पिलर के धस्ते ही धा 30 फीट लंबा पुल पांस दिन पहले अरग्या में तूटा था ब्रिच और बिहार में पांच दिनों में दूसरा पुल भी डह गया है शरीवार सुबा सिवान के महराज गंच अनुमंडल के पटे धा और गरॉली गाउं के बीच गंड़क नहर पर बना पुल अचानक से तूट गया एक पिलर के धस्ते ही पुल भरभरा कर नहर में समा गया और ये तस्वीर आपके स्क्रीन पर है तो देखें ये कोई पहली तस्वीर नही बिहार से निकल कर सामने आएगे जब कोई पुल तूटा हो, कोई ब्रज गिरा हो और एक बर फिर से पिलर के धस्ते ही 30 सिप नीचे नहर में पुल धस्गया और गंड़क नहर पर ये बना ब्रिज किस तरह से धाराशाई हुआ है वो तस्वीर आपके स्क्रिंग पर है 30 फिट लंबा पुल पिलर के धस्ते इढ़े गया बिहार के सिवान में ब्रिज गिरा है और ये तस्वीर पास दिन पहले अरध्या में भी पुल तूटा था और 40 साल पहले ये ब्रिज बनाया क्या था लेकिन सोचे 40 साल जादा कोई लंबा वक्त नहीं होता है लेकिन जो सरीके से पुल धराशाही हुआ है अगर कोई व्यक्ति इससे घुजर रहा होता तो उसके क्या हालत होती कि गंबीर चोटे आ सकती थी आप समझ सकते हो और अगर तस्विर को गौर से देखेंगे तो आपको फुल के उस पार कुछ लोग नजर भी आ रहे होंगे जो शायद ब्रिज को क्रॉस करने ही वाले थे लेकिन उससे पहले ये पूरा जो ब्रिज है ये गिर गया और देखे शायद जो मरमत इस ब्रिज की होनी चाहिए थी वक्त र पूरा का रहा होगा कि महस 40 साल में पूरा ब्रिज धरा शाही हो गया और जो लोग इनी तस्विरों को रिकॉर्ड कर रहे थे पीछे से आप उनकी आवाज भी सुन सकते हैं तो इस तरह की तमाम तस्विरे पहले भी बिहार से सामने आई हैं जब कभी पूरा का पूरा जो पूल है वो रातो रात चोर उठाग कर ले जाते हैं गाइब हो जाते हैं कई पूल तो जो बन रहे होते हैं उनका गातन भी नहीं होता कि उससे पहले धरा शाही हो जाते हैं हाला कि जम्मू कश्मीर से इस बड़ी खबर आ रहे उसकी बात कर लेते हैं औरी में घुसपैट की खबर के बाद अलर्ट जारी किया गया है सुरक्षा बलो ने इलाके की घेरा बंदी कर दी है सुरक्षा बलो का इलाके में सर्च ऑपरेशन भी जारी है से पहले हमने आपको आपको बताया कि सीमा पार से दो आतंकी घुसपैट की कोशिश कर रहे थे जिनको सुरक्षा बलो ने मार गिराया है और 4 दिन में ये दूसरी घटना है जब सीमा पार आतंकीों किस तरह की घुसपैट की कोशिश को नाकाम किया गया हो हाला कि अब पूरे इलाके में Αलर्ट जारी किया गया है घुसपैट के खबर के बाद की कए और आतंकी सीमा पार से घुसने की कोशिश कर सकते है और ऐसे में लोगों से कहा गया है कि आप साबधान रहिए क्योंकि एक के बाद एक आतंकी घटनाएं घाटी में पिशे कुछ समय से हुई है और ये जो आतंकी उनकी बॉकलाट सामने आ रही है जो स्थाने लोग है आपर जो लोग बाकी राज्यों से जा रहे हैं जमोकश्मीर जो वहाँ के लोग ने उनको ये लोग टारगेट कर रहे है उनको ये लोग अपने हमले का शिकार बना रहे हैं अब ऐसे में सुरक्षाबलू की तरफ से अलरट जारी क्या α क्या है लोगों से कहा ग्या है साथधान रहीए सतर्क रहीए और साती साथ सुरक्षा बलू के तरफ से अलर्ट भी ऑपरेशन ओलाउट भी घाटी में चलाया जा रहा है आतंकियों का सफाया करने के लिए आर्टिकल 370 हटाने के बाद से आप देखिए घाटी में शांति स्तापित हुई है जमो कश्मीर की दिशा और दशा बदली है और के बाद इन आतंकियों को राज नहीं आ रही जिसके बाद से इनकी बॉकलाट लगातार इस तरीके की सामने आ रही है और शली आगे बढ़ते हैं बात होगे एगली खबर की आंदर के पूर्व सीएम के ऑफिस पर हुई है कारवाई पार्टी ऑफिस पर बुल्डोजर चला आंदर प्रदेश के पूर्व क्मंत्री जगन मोहन रेड़ी की पार्टी का निर्माना धीन आफिस राज सरकार ने बुल्डोजर से गिरा दिया शलिवार की सुबह साड़े पाज बजे ये कारवाई की गई आंदर प्रदेश राजदानी शेतर विकास प्लाधिकरण ने य जा रहा था अब इस कारवाई की जो टाइमिंग है उसकी खूब चर्चा हो रही है अब टाइमिंग की चर्चा क्यों रही जरा वो जानिये साल 2023 सितंबर का महीना जब वाईसर सीपी की सरकार थी और जगन मोहन रेड़ी थे सीम तब टीडी पी चीफ चंदरबाबू से लगे फुटपाथ पर अवाई निर्मान को तोड़ दिया इसका उप्योग सुरक्षा कर्मी कर रहे हैं इसकलाव वाईसर सीपी को विशाका पटनम ओफिस के वाई निर्मान को लेकर भी एक नोटिस मिला है रेड़ी के आंधर प्रदेश की मुक्यमंत्री पत्से नवार कर रहे हैं लेकि इस तोड़ फोड़ पर जो राजिसरकार है उनके अपने तीन दावे हैं सीआडी अधिकारियों के मताबिक जगन की पार्टी का यह जो ऑफिस है मतलब जरो जो कारवाई की गए उसका अधार जानिये सिचाई विभाग की जमीन पर यह ऑफिस बना सुबा लगबग साड़े पांच बजे यह कारवाई की गई और पूरा का पूर जो दफ्तर था उसको धराशाई कर देया गया पजिस सरकार की कारवाई पर वाइसर सीपी कह रहे हैं कि आफिस तोड़े जाने से पहले उसमें स्लाप डालने की तैयारी हो रही थी तेलंगान हाई कोट ने भी किसी तरह की तोड़फूर की कारवाई पर रोक लगा दी पार्टी की लीगल टीम ने सीयाडे कमिशनों को इस आदेश से अवगत करा दिया था सीयाडे ने इस आदेश की अवहेलना की है तो तड़पली पुलिस की टीम नगरने का मधिकारों के साथ सुब का आप कारवाई देख रहे हैं अंधेरे में ही सुबा सुबा टीम पहुच गए आम तोर पर 19 बजे कारवाई की प्रक्रिया शुरू होती है लेकिन अंधेरे में ही सुबा भोर ही ये लोग पहुच गए और इसी बीच बड़ी खबर दिली से आज डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर जी को पुषपांजरी अर्पित करेंगे भारती जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष और केंद्रे स्वास्थ मंत्री जेपी नड्डा पौधार उपन और पौधरी वितरत करने का भी कारिक्रम है और देश भर में अलग-लग जगों पर कारिक्रम का आयोजन होगा भारती जनसंग के संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर जी के आज पौने तिथी है आज बलिदान दिवस है और राजनीती और समाज में उनके दूर दर्शी द्रिष्टिकों के वजह से उनको हमेशा जाना जाएगा और एक तरीके से बीजेपी के लिए पि है कि मौजूदा बीजेपी का जो हम सरूप देखते हैं उनमें इन चेहरों के एक बहुत बड़ी भूमिका रही है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर जी खास दौर पर कश्मीर को लेकर के उनका जो विजन था जिस तरीके से उन्होंने आवाज उठाई उन्होंने कहा कि एक देश में दो विधान, दो प्रधान, दो निशान नहीं चलेंगे उनको लेकर के उन्होंने आवाज बुलंद की, उन्होंने संखर्ष किया और आज इतने वर्षों के बाद उनका सपना तब साकार हुआ जब सरकार की तरफ से 370 को वहां से हटाया गया और आज उनकी प पूरा जीवन रहा, किस तरीके से उन्होंने राष्ट्र के नाम अपने पूरे जीवन को समर्पित किया, कैसे उनकी दूर दर्शिता रही और कहा जाता है कि डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर जी आज के वक्त में भविश्य के सोचते थे, वो भविश्य की चुनोतियों को समझते थे और इसी को ले करके आज का फैसला करते थे और उनके किये गए कारियों को हमेशा याद किया जाएगा भारते जुनता पार्टी आज अलग लग जखो पर उनके संदेशों को किस तरीके से उन्होंने एक संदेश दिया है, उनका जीवन किस तरीके से, उनकी को लेकर के वो आगे बढ़े भारते जोनता पार्टी के नेता जाहिर है कि इस बात की भी बात करेंगे चर्चा करेंगे और आज कारिक्रम का आयोजन भी होने वाला है सूरज रिवन्ना पर भी सेक्श्वल हरास्मेंट का केस दर्ज किया किया है पार्टी के एक कारेकरता ने सूरज पर समलैंगे का संबंध बनाने का आरोग भी लगाए है और इसमें चेतन केस नाम के एक यूवक ने दावा किया है कि 16 जून को जेडियस मलसी सूरज रिवन्ना ने उसे अपने फार्म हाउस पर बुलाया था यहां उन्होंने उसे जबरदस्ती उसके साथ जबरदस्ती की और इस पूरे मामले के खुलासे के बाद अब देखे आगे की कार्टरवाई जा रही है आगे बढ़ते हैं बात उडिसा की करेंगे आज से दो दिवस्य हिंदी साहित्य सम्मीलन 25 जून तक कोरापुट में होगी हिंदी साहित्य सम्मीलन साहित्य सम्मीलन में विभिन विश्यों पर चर्चाएं होंगी तो बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं साहित्य सम्मीलन में कई विश्यों पर चर्चा की जाएगी उडिसा में आज से दो दिवस्य हिंदी साहित्य सम्मीलन है और ऐसे में 25 जून तक कोरापुट में ये सम्मिलन होगा साहित के सम्मिलन में कई विश्व पर परिचर्चाएं होंगी और देखे कितना ज़्यादा जरूरी हो जाता है क्योंकि हिंदी को लेकर ग्री मंत्रिय में शाहिए कहते आए हैं कि हिंदी के ऐसी भाषा है जो सबकों आनी चाहिए खास्त और पर दक्षन की राज्यों को लेकर भी उनकी तरफ से कई बार इस बात का जिकर किया गया है और ऐसे में जब आज से दो दिवसे हिंदी साहित सम्मिलन होगा तो जाहिर सी बात है वो तमाम लोग जो हिंदी को लेकर काफी जादा इच्छुक रहते हैं पढ़ने, सीखने में जिनकी एक अलग दिल्चस्पी नसर आती है आज वो तस्वीरे देखने के लिए मिलेंगी औरीसा में दो दिवसे हिंदी साहित सम्मिलन का आयोजन होने वाला है 25 जून तक कुरापुट में ये सम्मेलन होगा और बेहत एहम है क्योंकि एक तरफ औरिया संस्कृती वो कैसे सजोना है भारती जुनता पार्टी की ओर से इस पर भी फोकस होता है लेकिन सबसे बड़ी बात क्योंकि जब हम बात करते हैं हिंदी की तो कैसे ये हमारी पहचान है क्योंकि हिंदी को लेकर के जंच तक पहुंचाने के लिए भी लगतार कोशिशे की जा रही है कि अलग-अलग निताओं की तरफ से इस बात का जिक्र किया जाता है कि कम से कम आपको अपनी मातर्य भाशा तो आनी चाहिए दक्षन भारत में आग इस तरीके से हिंदी से लोगों को जोड़ा जाए ये भी कोशिश होती है तो ऐसे में जो नौन हिंदी बेल्ट है उसमें ऐसा कारिक्रम होना आपने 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 बेहर जादा महत्रपून है हिस्सा में दो दिवस से हिंदी साहित समेलन का आयोजन होगा इसमें साहित से जुड़े कई जो बड़े चहरे हैं वो भी आपको नजर आएंगे हिस्सा लेते हुए